मंदिर और धरमशाला के पास रिहाईशी शेत्र में शराप का ठेका खोले जाने के विरोध में सैक्डो लोग सडकों पर उतराए लोगों ने बलवगड की मोहना मा को गंटे जाम रखा प्रिशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की पलिस द्वारा बार-बार समझाए जाने के बाद भी इन लोगों ने जब जाम नहीं खोला तो स्थानिय विधायक मूलचर शर्मा के भाई मौके पर आये वा उनके द्वारा ततकाल ठेका बन्त करवाये जाने की आश्वासन के बाद लोगों ने जाम खोल दिया सडकों पर जाम लगा रहे ये सभी लोग बल्लबगड के मोहना रोड इस्तित आसपास की कलोनियों के रहने वाले हैं जो अपने पडोस में शराब का ठेका खोले जाने का फिरोध कर रहे हैं पिछले दिनों भी समाजिक संगठनों ने ठेका हटाय जाने को लेकर एक बैठक की थी वह प्रशासन को भी एक ग्यापन दिया था उद्योगपती वह पंजाबी नेता अजय जुनेजा की माने तो जिस जगहाँ पर ये ठेका खोला गया है वहाँ पर धर्मशाला और मंदिर परोस में है इस ठेके के खोलने से आसपास का महौल खराब हो जाएगा इसलिए हम प्रशासन से मांग करते हैं कि इस ठेके को यहाँ से बंद किया जाए वहीं विदायक मूर्चन शर्मा के बड़े भाई टीपर्चन शर्मा की माने तो वे इस मामले में चांच करवाएंगे यहाँ दो शराब के ठेके पास पास जगव पर खोले गए हैं जिने तुरंत बंद करवाया जाएगा कि अब पता चला है मुझे तो कि नहीं है हमारे वंदिल के आज बंदो ठेके हैं यह गुफता उठल के पास पता लगा अभी अभी अभीकारे उसे पता करेंगे परदिशन कहां किया है कितनी दूरी बेवंदिल में एक तो दॉटर वाला रहे है यह तेका है दोनों को हट रहे हैं